योगी जी ने पूरे uttar pradesh को माफियाओं से मुक्त किया है। मैं कहकर जाता हूं, इक्का दुक्का बच गए ना, बच गए ना, उसको भी साफ करने का काम अगले पांच साल में हम कर देंगे। कानून और व्यवस्था को योगी जी ने संभालने का काम किया है। डकैती में बहत्तर प्रतिशत कटौती करी है, लूट में बासठ प्रतिशत की कटौती करी है, हत्या में इकतीस प्रतिशत की कटौती करी है, अपहरण में उनतीस परसेंट का कमा करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने करा है और बलात्कार में पचास प्रतिशत की कमी करने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। भाइयों बहनों, युवाओं, दो हजार करोड़ रुपए की जमीन ये भूमाफिया कब्जाए हुए थे, उसको खाली कराने का काम और गरीबों को देने का काम योगी आदित्यनाथ की सरकार ने किया है। तो योगी मित्रों, मैं आज आपको बताने आया हूं, मित्रों, यहां पर जातिवाद, परिवारवाद और तुष्टिकरण, इसकी राजनीति चलती थी। हमने जातिवाद भी समाप्त किया है, परिवारवाद भी समाप्त किया है, तुष्टिकरण भी समाप्त किया है। मित्रों, आज मुझे बताओ, वो आजम खान बड़े तुरम खान बनकर घूमते कहाँ है? जोर से बोलो भाई, कहाँ है? ये अतीक अहमद कहाँ है? ये मुख्तार अंसारी कहाँ है? अगर अखिलेश गलती से आ गए, अखिलेश गलती से आ गए तो ये जेल में रहेंगे क्या? क्या चाहते हो? जेल में चाहते हो आप बेल में चाहते हो? जोर से बोलो, क्या चाहते हो? अरे जेल में रखना है तो फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनानी पड़ेगी। मित्रों मित्रों आप सभी लोग बताओ मुझे, अरे यार सुनो तनिक, सुन लिया तुझे, तू सुन मुझे। अब भाइयों बहनों मुझे बताओ, ये कश्मीर जो है वो भारत का अभिन्न अंग है या नहीं है? भारत के साथ रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए? मोदी जी धारा तीन सौ सत्तर हटाना चाहते थे। पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को मोदी जी ने फैसला किया कि धारा तीन सौ सत्तर नहीं रहेगी और कश्मीर हमेशा के लिए भारत के साथ जुड़ जाएगा। मित्रों, जुड़।
मगर ये सपा बसपा कांग्रेस, सपा बसपा कांग्रेस पार्टी ये विरोध करने लगे। अखिलेश जी खड़े हो गए, मुझे बताने लगे, गृहमंत्री जी अगर धारा तीन सौ सत्तर हटी तो देश में खून की नदियां बहेगी, नदियां बहेगी। अरे अखिलेश बाबू, किसको डरा रहे हो भाई? हम नहीं डरते किसी से। मित्रों, मोदी जी ने धारा तीन सौ सत्तर को पांच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को हटाने का काम कर दिया। और अखिलेश अखिलेश जी सुनिए, खून की नदियां तो क्या, कंकर चलाने की किसी की हिम्मत नहीं हुई, कंकर चलाने की। माताओं, भाइयों, बहनों, ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। हम जो कहते हैं वो करते हैं। दस साल तक सोनिया मनमोहन की सरकार चली, सपा बसपा कांग्रेस की सरकार थी। पाकिस्तान से आलिया मालिया जमालिया आते थे, हमारे जवानों के सर काट कर ले जाते थे और ये मनमोहन सिंह के मुंह से उफ नहीं निकलता था। मौनी बाबा चुप रहते थे। मोदी जी आ गए, आपकी कृपा हो गई, ये संगम लाल को आपने एम पी बना दिया। मोदी जी आने के बाद भी इन्होंने इन्होंने पुलवामा और उरी में हमला किया। उनको लगा अब क्या होने वाला है। पाकिस्तान वालों को मालूम नहीं था कि सरकार बदल गई है, अब कांग्रेस की सरकार नहीं है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री नहीं है, नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री है। दस ही दिन में दस ही दिन में मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक कर कर पाकिस्तान के घर में घुसकर आतंकवादियों का सफाया करने का काम। भाइयों बहनों, मोदी जी ने देश को सुरक्षित करने का काम किया है। पूरी दुनिया में मोदी जी ने एक संदेश भेजा है कि भारत की सेना और भारत की सीमा, उसके सामने आंख उठाकर कोई देख नहीं सकता, वरना दंडित किया जाता है, दंडित किया। माताओं, भाइयों, बहनों, हमारे सांसद पीछे पड़े रहते हैं विकास के कामों के। हमारे धीरज ओझा भी अब पड़ेंगे। इस क्षेत्र के लिए ढेर सारे काम हमने किए हैं। गंगा एक्सप्रेसवे की परियोजना से प्रतापगढ़ पूरा पूरा जनपद विकास के साथ जुड़ने वाला है। शिवसत में करोड़ों की लागत से इंजीनियरिंग कॉलेज स्वीकृत हो गई है। शिवकत शिवसत में केंद्रीय विद्यालय भी हमने बना दिया है। खरवई में राजकीय डिग्री कॉलेज और बांसी में राजकीय महिला कॉलेज, इसकी स्थापना करने का प्रस्ताव कर दिया है। हम सब के लिए पूजनीय मां वाराही के धाम का सौंदर्यीकरण करोड़ों रुपयों से शुरू हो चुका है। संसारपुर में औद्योगिक क्षेत्र का विकास चालू कर दिया है। प्रतापगढ़ में यूनिवर्सिटी बनाने की शुरुआत करी है। प्रतापगढ़ में सोनेलाल पटेल जी, डॉक्टर सोनेलाल पटेल के नाम से मेडिकल कॉलेज बनाने की भी शुरुआत की है। घेरा के कतरौली में खेलो इंडिया योजना के तहत स्टेडियम बन रहा है। शिवगढ़ के नजियापुरी में एक मिनी स्टेडियम भी बना दिया गया है। चार ऑक्सीजन प्लांट यही जनपद में लग चुके हैं। आठ सौ तेरह ऑक्सीजन कंसंट्रेटर यहां पर एक्टिव है और पृथ्वीगंज बाजार व सुसा को नगर पंचायत का स्टेटस भी देने का काम हो गया। मुझे बताओ भाई, ये अखिलेश आए तो पूछोगे कि दस साल राज किया, क्या किया भाई? पूछोगे क्या? पूछना चाहिए, नहीं पूछना चाहिए? माताओं, भाइयों, बहनों, ये सपा बसपा विकास नहीं कर सकते। विकास केवल और केवल नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी ही कर सकती है। गरीबों का काम भारतीय जनता पार्टी ही कर सकती है। कानून और व्यवस्था योगी जी ही सुधार सकते हैं। अरे बाहुबली ये सारे साफ हो गए, पूरे uttar pradesh में कोई बाहुबली बाकी नहीं है। जहां जाओ वहां कोई बाहुबली नहीं है, सिर्फ बजरंग बली दिखाई पड़ते हैं।
भाइयों बहनों, मुझे बताओ, आप सभी लोग कमल के निशान पर बटन दबाओगे क्या? अरे यार जोर से बोलो, बताओ, दबाओगे? ओझा जी को विधायक बनाओगे? तीन सौ पार कराओगे? भाजपा सरकार बनाओगे? योगी जी को मुख्यमंत्री बनाओगे? मोदी जी के हाथ मजबूत करोगे? तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाइए, उठाइए दोनों हाथ, विजय के संकल्प की मुट्ठी भींचिए और प्रचंड आवाज से बोलिए, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, वंदे वंदे।
मातरम, मातरम।